Welcome welcome to my channel Biswajeet Researchcenter. आज जिस missile का टेस्ट के बारे में बताने वाला हूं आपको, वो missile कुछ नई नहीं है, ये हम लोगों को बहुत पहले से पता है। इनफैक्ट हमारे सभी लोगों को पता रहेगा इस missile का नाम पृथ्वी। पृथ्वी के तीन वेरिएंट हैं, वन, टू और थ्री। आज जो टेस्ट किया गया है, इन द सेंस कल, कल किया गया था दस तारीख को जो टेस्ट किया गया था उसका था पृथ्वी टू का टेस्ट। ये टेस्ट इतना इम्पोर्टेंट क्यों है और ये missile इतनी इम्पोर्टेंट क्यों है हम लोगों के लिए, जबकि ये नाइनटीन नाइंटी सिक्स में इंडक्ट हुई थी सर्विस में, फिर भी आज तक इसका टेस्ट क्यों किया जा रहा है? क्योंकि आपको बता दूं, हमारे पास जितने भी न्यूक्लियर मिसाइल्स हैं जो बने हैं वो इसको बेस रखकर ही बनाए गए हैं। ये आधारशिला आप बोल सकते हैं हमारे न्यूक्लियर मिसाइल्सों की। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है for Indian trident of nuclear bombs, ठीक है। दूसरा चीज, ये शॉर्ट रेंज का एक बैलिस्टिक missile है और इसका जो इस बार का टेस्ट किया गया उड़-, Orissa के तट से, वो किया गया है इन नाइट। डे का पहले कर लिया गया था सक्सेसफुल टेस्ट, अभी नाइट में इसका टेस्ट किया गया, वो भी प्रॉपर पैरामीटर्स को इसने पास किया है और टारगेट पर प्रॉपर हिट किया है। वापस से बता दूं, बहुत लोग बोलेंगे हमारे पास प्रलय है, brahmos है, विष्णु बनाया बन रहा है, अग्नि है, फिर पृथ्वी पर ही क्यों हम लोग हर बार टेस्ट कर रहे हैं? ये इतना इम्पोर्टेंट है कि इसको हर बार टेस्ट करके देखा जाता है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि ये हमारा न्यूक्लियर जो मिसाइल्स है उसका बेस है ये। और दूसरा चीज़, ये आपको सबसे बड़ा खूबी इसका Warhead ये बहुत ज़्यादा कैरी कर सकता है। इसका ये शॉर्ट रेंज का बैलिस्टिक missile है, दो सौ से साढ़े तीन सौ किलोमीटर का रेंज है इसका, लेकिन आप इसमें क्लस्टर बॉम्ब डाल दो, फ्रेगमेंटेशंस डाल दो, थर्मोबैरिक डाल दो हीट बढ़ाने के लिए उस जगह पे, और या फिर आप इसमें टैक्टिकल न्यूक्लियर बॉम्ब्स भी डाल सकते हो छोटे आकार के। इनफैक्ट इसका जो Warhead कैपेसिटी है वो थाउजेंड किलो का है, जो कि आप पकड़ के चलो brahmos का तीन गुना है। लेकिन brahmos एक सुपरसोनिक missile है और ये एक बैलिस्टिक missile है। हम लोग किसी को कंपेयर नहीं करेंगे, दोनों अपनी जगह बहुत बेस्ट है। लेकिन छोटे वॉर के लिए और छोटा जगह पे लिए brahmos और बड़े-बड़े मिसाइल्स हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। कहीं टैक्टिकली आपको स्ट्राइक करना है, कुछ करना है, तो पृथ्वी इज़ द बेस्ट, क्योंकि वो छोटा है, in the range, short range का है, बैलिस्टिक missile भी है, और आप इसमें मल्टीपल टाइप्स के केमिकल वेपन्स डाल दो या कुछ भी करो, it is a very very good missile. तो कोई चीज़ पुरानी हो गई है तो वो उसको फेंक देना चाहिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये बहुत ही अच्छी missile है और हर जगह नई missile और महंगी missile मार के कुछ फ़ायदा नहीं है। आज का डेट में हम लोगों से कोई भी फुल फ्लेज वॉर करने को कभी रेडी ही नहीं होगा। तो छोटे वॉर्स के लिए, सब चीज़ के लिए छोटी चीज़ें ही काम में आएंगी, हमें बड़े पैसा डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये तो हो गई एक बात। और पृथ्वी जब वो है कैपेबल अपना चीज़ करने के लिए विद इन 350 किलोमीटर्स, तो ये साढ़े तीन सौ किलोमीटर के अंदर, तो क्यों नहीं यूज़ करेंगे। It is a very good missile and we should go with it. ये गलत चीज़ है कि ये पुराना हो गया है तो नहीं, हम लोगों को पुरानी चीज़ों को भी संभाल कर रखना चाहिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं आपको कभी ना कभी काम देती हैं। और ये वेस्टेज नहीं है कि इसका कुछ टेक्नोलॉजी नहीं है, इसको हर बार नया टेक्निक से बढ़ाया ही जा रहा है। हाँ, इसको रखा गया है, it is the base model for the nuclear bombs watch we are using right now, जो मिसाइल्स उसके लिए। तो ये एक आधारशिला भी है और इसमें तो अपग्रेड्स किए ही जा रहे हैं, तो कुछ बुरी बात है नहीं। अभी आ जाते हैं अपनी दूसरी खबर पे। ये खबर भी एक मिसाइल्स को लेके ही है, जिसका नाम है नेवल Anti ship missile. और इसको जो Defense को बहुत अच्छे से फॉलो करते हैं या जिनको मिसाइल्स के बारे में नॉलेज अच्छा रहेगा उनको ये पता भी रहेगा, ये एक बहुत क्रूशियल missile है फॉर India. और ये जो है ये एक्चुअली हमारे पास जो पहला वेरिएंट था नेवल Anti ship missile का, ये प्लेन वाला था, मतलब Fighter jets से आप इसको फायर कर सकते थे और इसका रेंज था 150 किलोमीटर्स। लेकिन इसका पोटेंशियल देखते हुए, इसका क्वालिटी देखते हुए DRDO और हमारे साइंटिस्टों ने कहा कि सिर्फ हम इसका एक वेरिएंट नहीं बनाएंगे, इसको हम मल्टीपल वेरिएंट्स में बनाएंगे। मीन्स इसका रेंज भी बढ़ाएंगे, इसका Warhead कैपेसिटी भी बढ़ेगा, इसमें नए techniques, radars, features, IR seeker वगैरह सब कुछ डाले जाएंगे। तो इसको एक अलग टाइप से इसको तीन चार वेरिएंट में इसको बनाया जा रहा है। इसका नाम बहुत लोग MR missile भी कहते हैं। मीन्स ये मीडियम रेंज का था, इसका रेंज जो अभी वाला जो है ये 100 टू 150 किलोमीटर्स का है। आप लोग बोलेंगे रेंज तो बहुत छोटा है, लेकिन आप समझिए, मैंने आपको पहले ही बोला, आपने शायद ध्यान दिया रहेगा तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया रहेगा कि ये जो पहला वेरिएंट था it was for fighter planes, ये फाइटर प्लेन से लॉन्च हो सकता है। तो फाइटर प्लेन से एक दूरी तक जाए, वहां से डेढ़ सौ किलोमीटर भी उसके लिए काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, वो लॉन्च कर सकता है। लेकिन अब जो वेरिएंट बनाए जा रहे हैं, इस वेरिएंट को काफ़ी डेवलप किया जा रहा है और मान के चलिए ये साढ़े तीन सौ किलोमीटर तक का इसका रेंज बढ़ा दिया जाएगा, with more capabilities, with new seekers और सब चीज़ के साथ इसका हर एक चीज़ बढ़ा दिया जाएगा। और ये काफ़ी ज़रूरत भी है, क्योंकि आप समझो ये जब Ship से फायर होगा, अभी तक तो हम लोग जो फायर करने वाले थे ये फायर हो रहा था आपका Fighter jets से, लेकिन Ship से और सबमरीन से जब ये फायर होगा, नेवल एंटी बैलिस्टिक में अपना, अपना जो ये missile है नेवल Anti ship missile, अगर ये Ship से फॉरवर्ड होगा या फिर आप सबमरीन से आप ये इसको फायर करते हैं तो Ship सबमरीन से ये सब का स्पीड आप फाइटर प्लेन का तुलना में देखिएगा तो बहुत स्लो है। तो उस स्लोनेस में ये अगर डेढ़ सौ का रेंज में ही रहे तो बड़े चीज़ या मान लीजिए submarines किसी का पकड़ में भी आ गया या फ्रिगेट किसी का पकड़ में आ गया डिस्ट्रॉयर, तो वो भी एक आसान निशाना बन सकता है। तो उसके लिए उसको उसके रडार से दूर रहते हुए इसको फायर करना पड़ेगा। इसके लिए इसकी रेंज साढ़े तीन सौ से चार सौ किलोमीटर तक की जा रही है और इसको Ship वेरिएंट भी बनाया जा रहा है, प्लस कोस्टल वेरिएंट भी बनाया जा रहा है। इन दोनों में काम करेगा ये इसके लिए। और ये बहुत ही घातक missile है क्योंकि ये एक फायर एंड फॉरगेट वाला missile है। आप फायर कर दो, अब जिस जंगी जहाज के ऊपर इसको लगा के फायर कर दिए हो, ये उसको एक ही शॉट में डुबा देगा। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है कि इसको तो मतलब आपका फाइटर प्लेन्स वाला तो सक्सेसफुल है ही, बशर्ते इस पर न्यू डेवलप करके न्यू वेरिएंट्स किया जा रहा है जो कि कोस्टल बेस भी रहेगा और मोस्टली सबमरीन और अपना फ्रिगेट्स या डिस्ट्रॉयर जो भी अपना शिप्स है उससे भी फायर किया जा सकता है। अभी तक तो फिलहाल इस पे इतना ही न्यूज़ था। आगे देखता हूँ मैं इस पे और कुछ जैसे ही अपडेट आता है मैं आपको ज़रूर से ज़रूर बताऊंगा। फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम।